विद्यार्थियों, आज हम समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत विनियोग अथवा निवेश का अध्ययन करेंगे। निवेश का बहुत ही बड़ा महत्व होता है। डॉर्नबुश फिशर स्टार्च के अनुसार जो है निवेश वर्तमान को भविष्य से जोड़ता है। यह मुद्रा बाजारों को वस्तु बाजारों से जोड़ता है। निवेश के जो उतार चढ़ाव होते हैं वो व्यापार चक्र को काफ़ी सीमा तक प्रभावित करते हैं। तो व्यवसाय या व्यापार चक्र के दौरान सकल घरेलू उत्पाद के उतार चढ़ावों के लिए निवेश ही प्रमुख रूप से जिम्मेदार होता है। ब्याज की दरों के माध्यम से यह पूरी संपूर्ण अर्थव्यवस्था को प्रभावित करता है। कर नीतियों के माध्यम से निवेश को प्रभावित किया जा सकता है। तो जो दीर्घकाल में है, निवेश पूंजी के स्टॉक को निर्धारित करके विकास की दर के निर्धारण में मदद देता है। जैसा कि यहाँ शब्द आया है पूंजी स्टॉक, तो हम शुरू में पढ़ चुके हैं स्टॉक और प्रवाह की अवधारणा है। तो पूंजी एक स्टॉक की अवधारणा होती है, जबकि निवेश एक प्रवाह होता है। एक देश में किसी समय समस्त भवन, मशीन, इन्वेंट्री, कच्चा माल का जो मौद्रिक मूल्य होता है उसे हम पूंजी कहते हैं। इसमें देश की भौतिक पूंजी पूंजीगत परिसंपत्तियाँ भी शामिल होती है, जिसमें जैसे फैक्ट्रियाँ हैं, पावर हाउस है, सड़कें हैं, बाँध है, ये सभी शामिल होते हैं। जबकि निवेश एक प्रवाह होता है। प्रतिवर्ष जिस नई पूंजी का निर्माण होता है, जैसे नई फैक्ट्रियाँ बनना, नए मकान बनना, नई मशीनों का निर्माण होना तथा नई उपभोक्ता टिकाऊ वस्तुओं का निर्माण, जैसे मोटर गाड़ियाँ, रेफ्रिजरेटर, एयर कंडीशनर्स आदि, उन्हें हम निवेश कहते हैं। तो प्रतिवर्ष निवेश की मात्रा से पूंजी की मात्रा में वृद्धि होती रहती है। एक देश निवेश को बढ़ाने का सतत प्रयास करता है ताकि उसका पूंजी का स्टॉक निरंतर बढ़ता रहे और उसके विकास की गति तेज हो सके। पूंजी की अवधारणा को हम इस प्रकार से स्पष्ट कर सकते हैं कि यह किसी समय एक टंकी में भरे हुए कुल पानी के समान है और निवेश उसमें किसी टोटी से गिरने वाला नया पानी है। जैसे मान लीजिए पूंजी का मतलब है टंकी आधी भरी हुई है तो उस पूंजी आधी है, अब उसमें नया पानी जो आ रहा है वो निवेश है, तो पूंजी में वृद्धि निवेश के कारण होती रहती है। तो उस टूटी से जितना पानी अधिक पानी टंकी में गिरेगा उतना ही अधिक पानी टंकी में पाया जाएगा। तो इस प्रकार पूंजी व निवेश जो है दोनों का परस्पर गहरा संबंध होता है।
निवेश आय का वह भाग है जो वास्तविक पूंजी निर्माण के लिए खर्च किया जाता है। फिर जो केन्स है उसके अनुसार निवेश से अभिप्राय पूंजीगत पदार्थों में होने वाली वृद्धि से है, यानी जो पूंजीगत पदार्थों, पूंजी के स्टॉक में जो वृद्धि होती है उसे निवेश कहते हैं। प्रत्येक अर्थव्यवस्था में आर्थिक विकास और पूर्ण रोजगार के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए निवेश का बहुत ही अधिक महत्व होता है। निवेश में वृद्धि होने के कारण कुल मांग में ही नहीं बल्कि कुल पूर्ति में भी वृद्धि होती है। तो इस प्रकार पूर्ण रोजगार को प्राप्त करने के लिए निवेश एक महत्वपूर्ण तत्व है। तो केन्स ने अपने रोजगार के सिद्धांत में निवेश को एक महत्वपूर्ण तत्व माना था। दो तत्व माने थे उन्होंने, उपभोग मांग और निवेश मांग। तो निवेश मांग भी उसका महत्वपूर्ण तत्व है। अब हम आते हैं निवेश के प्रकार के बारे में, या निवेश कौन-कौन से हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम आते हैं सकल एवं शुद्ध निवेश। जो सकल निवेश है वो एक वर्ष में किया गया कुल निवेश होता है, जो इमारतों इमारतों में, मशीनों में, इन्वेंट्री आदि के रूप में शामिल होता है। शेयर, बॉन्ड, सरकारी प्रतिभूतियों आदि में किया गया निवेश मात्र मुद्रा का हस्तांतरण होता है, उसे हम निवेश नहीं कहेंगे। तो नई भौतिक परिसंपत्तियों के निर्माण को ही निवेश कहा जाएगा। अगर हम सकल निवेश में से मूल्य ह्रास को घटा दें तो हमें शुद्ध निवेश प्राप्त हो जाता है। शुद्ध निवेश is equal to सकल निवेश माइनस मूल्य ह्रास। मशीनों का जैसे जैसे हम उपयोग करते हैं उसके साथ साथ वो घिसती जाती है या उसका मूल्य ह्रास होता जाता है। लेकिन आजकल का जो तकनीकी परिवर्तन का युग है, इसमें कई बार कुछ मशीनें समय से काफ़ी पहले ही हटाने लायक हो जाती है, यानी आउट ऑफ डेट हो जाती है। जैसे कंप्यूटर है, है ना, जो उसकी गति मान लीजिए कम है और नई तेज गति का आ गया तो हमें पूरे कंप्यूटर को ही रिप्लेस करना होगा। तो मूल्य ह्रास की दर पूंजी की किस्म पर निर्भर करती है। इमारतों, मशीनों के मूल्य ह्रास की स्थिति एक सी नहीं होती है। इमारतें तो कई वर्षों तक चल सकती है, लेकिन मशीनों का कार्यकाल छोटा होता है। जैसे बताया कंप्यूटर का अगर नया कंप्यूटर आ गया तो पुराना कंप्यूटर बेकार हो जाता है। इसलिए मूल्य ह्रास की गणना में करने में हमें कठिनाई भी होती है। पूंजी के स्टॉक में वृद्धि के लिए हमें शुद्ध निवेश की राशि का ही प्रयोग करना चाहिए। शुद्ध निवेश के पॉजिटिव या धनात्मक होने के लिए सकल निवेश का मूल्य ह्रास अथवा पुनर्स्थापन निवेश, जिसे हम कहते हैं रिप्लेसमेंट इन्वेस्टमेंट, से अधिक होना जरूरी होता है। इसी से पूंजी के स्टॉक में वृद्धि होती है। अगर सकल निवेश बराबर मूल्य ह्रास है तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, शुद्ध निवेश शून्य हो जाएगा और पूंजी के स्टॉक में किसी प्रकार की वृद्धि नहीं होगी। जैसे यदि किसी वर्ष मूल्य ह्रास व मशीनों आदि को क्षति हो जाने से इस संबंध में राशि सकल निवेश से अधिक हो जाती है तो शुद्ध निवेश ऋणात्मक भी हो सकता है। तो शुद्ध निवेश ऋणात्मक भी हो सकता है, जिससे पूंजी के स्टॉक में कमी आ सकती है। ऐसा प्राय कब हो सकता है, जैसे मान लीजिए कोई युद्ध की स्थिति, भूकंप की स्थिति या प्राकृतिक विपदा, जैसे कोई महामारी है, कोरोना जैसी महामारी आ जाए, तो ऐसी स्थिति में जो है पूंजी के स्टॉक में गिरावट भी आ सकती है।
इसलिए प्रत्येक देश को अपने आर्थिक विकास को बढ़ाने के लिए शुद्ध निवेश में वृद्धि करनी चाहिए। फिर आते हैं हम इसके बाद, इसका नेक्स्ट जो रूप है वो है प्रेरित निवेश। और प्रेरित निवेश वह निवेश है जो आय तथा लाभ की मात्रा पर निर्भर करता है। यह निवेश आय तथा लाभ में होने वाले परिवर्तनों से प्रेरणा प्राप्त करता है। आय तथा लाभ के बढ़ने की संभावना से यह बढ़ता है तथा इसमें होने वाली कमी से यह कम हो जाता है। प्रेरित निवेश लाभ या आय सापेक्ष होता है। प्रेरित निवेश प्राय निजी क्षेत्र में ही किया जाता है। तो यहाँ प्रेरित निवेश का मतलब यह है कि जो आमदनी, उत्पत्ति, मांग, मुनाफा, बिक्री की मात्रा आदि से प्रभावित होता हो। व्यवहार में हम ये देखते हैं कि देश में आमदनी व मांग के बढ़ने पर निवेश बढ़ाया जाता है। जैसे अगर किसी मान लीजिए फैक्ट्री के मालिक की उत्पादन की मांग बढ़ रही है तो उत्पादन और ज़्यादा बढ़ाने के लिए निवेश करेगा ताकि वो बदली हुई स्थिति का लाभ उठा सके। और जो जो है यह लाभ प्रेरित होता है, जितना ज़्यादा लाभ मिलेगा उतना ही ज़्यादा प्रेरित निवेश किया जाएगा। दूसरा है फिर स्वायत्त निवेश। स्वायत्त निवेश वह निवेश है जो आय तथा उत्पादन की मात्रा के स्थान पर बाहरी तत्वों पर निर्भर करता है। यह निवेश आय प्रेरित नहीं होता है। इस प्रकार यह निवेश आय में होने वाले परिवर्तनों के आधार पर नहीं किया जाता है। इसका मतलब यह है कि उस निवेश से है जो नई तकनीक, नए आविष्कार को लागू करने के लिए लगाया जाता है। यह निवेश मंदी तथा बेरोजगारी को दूर करने तथा नए साधनों का विकास करने के लिए किया जाता है। इसको हम स्वचालित निवेश, स्वतंत्र निवेश या स्वायत्त निवेश भी कहते हैं। यह फर्म की आमदनी, उसके मुनाफे, उसकी उत्पत्ति, उसकी मांग, उसकी बिक्री पर निर्भर नहीं होता है। यह उत्पादन के नए साधनों के विकास, जनसंख्या व श्रम शक्ति में वृद्धि हो जाने पर नए आविष्कारों एवं नई खोजों के कारण, नई वस्तुओं को बाजार में पहुँचाने आदि की आवश्यकता के कारण जो है स्वायत्त निवेश किया जाता है। सामान्यतः स्वायत्त निवेश सरकारों द्वारा किया जाता है, जैसे बाँध के निर्माण में, सड़कों के निर्माण में, ताकि देश के आर्थिक विकास को प्रोत्साहन मिले और रोजगार में वृद्धि हो। प्रेरित निवेश जो है वो प्राय निजी उद्यमकर्ता लाभ की प्रेरणा से करते हैं, तो उनके जब देश में मांग बढ़ती है तो प्रेरित निवेश भी बढ़ेगा। लेकिन सरकार अपनी राजकोषीय व मौद्रिक नीतियों के माध्यम से निजी निवेश को बढ़ावा दे सकती है। देश में अगर सरकार कर को कम कर ले, ब्याज की दर को घटा दे, तो ऐसी स्थिति में निजी निवेश या प्रेरित निवेश को बढ़ाया जा सकता है। हमें यहाँ पर ये ध्यान रखना होगा कि सार्वजनिक निवेश एवं निजी निवेश दोनों ही एक दूसरे के पूरक भी हो सकते हैं। जैसे भारत में जब सरकार सड़कों के निर्माण, पावर संयंत्र लगाने आदि में निवेश करती है तो निजी क्षेत्र में निवेश को प्रोत्साहन मिलता है। जहाँ नई सड़कें बनती है, जहाँ नए बिजली की आपूर्ति होती है, तो वहाँ निजी उद्यमकर्ता अपने प्लांट लगाते हैं।
अतः सार्वजनिक निवेश और निजी निवेश या सॉरी सार्वजनिक निवेश या स्वायत्त निवेश निजी निवेश को प्रेरित कर सकता है। तो इस प्रकार से हमने देखा कि प्रेरित निवेश और स्वचालित निवेश क्या है। अब हम इसको एक डायग्राम के द्वारा देख सकते हैं कि ये जो क्षैतिज अक्ष है है ना, पर आमदनी ली गई है और जो लंबवत अक्ष है उस पर हमने निवेश लिया है। जैसे यहाँ लिखा है हमने ओ वाई और ऊपर की तरफ़ ओ आई। स्वायत्त निवेश का पर आमदनी के बढ़ने का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। आमदनी ओ ए से ओ बी भी हो जाती है, तब भी स्वायत्त निवेश ई ए ई एवं बी एफ़ दोनों ही समान है। लेकिन प्रेरित निवेश जो है वो आमदनी के बढ़ने पर बढ़ता है। जैसे आमदनी अगर ओ ए है तो ऐसी स्थिति में प्रेरित निवेश होता है ए सी। जैसे ही आमदनी बढ़कर ओ बी हो जाती है तो प्रेरित निवेश भी बढ़ करके बी डी हो जाता है। तो इस प्रकार से हमने देखा कि जो स्वायत्त निवेश का है आमदनी से किसी प्रकार का कोई संबंध नहीं होता है और ये ज़्यादातर जो है सरकारों द्वारा किया जाता है और इसके माध्यम से जो है प्रेरित निवेश अधिक हो पाता है। अब हम चलते हैं निवेश को प्रभावित करने वाले तत्वों पर। जो निवेश है इसको कौन-कौन से तत्व प्रभावित करते हैं, इसमें हम सबसे पहले आते हैं तकनीकी विकास तथा नए आविष्कार। जैसे ही तकनीकी विकास होता है या तकनीकी परिवर्तन होते हैं तो उनके फलस्वरूप नए उद्योग, नए बाजारों में नई वस्तुओं को पहुँचाने आदि के कारण निवेश की मांग बढ़ जाती है। पिछले वर्षों में हमने देखा है कि इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर, सॉफ्टवेयर उद्योग आदि के क्षेत्रों में ज्ञान उद्योग यानी नॉलेज इंडस्ट्री का काफ़ी विकास हुआ है, जिससे निवेश के जगत में एक प्रकार से विस्फोट की स्थिति उत्पन्न हुई है, जो निवेश की परंपरागत मांग से काफ़ी भिन्न किस्म की है। तो जब तकनीकी विकास होता है तो उस तकनीकी विकास का लाभ उठाने के लिए या नई वस्तुओं का निर्माण करने के लिए निवेश अधिक किया जाता है। दूसरा है प्राकृतिक साधनों की खोज। जैसा कि हम मान लें कि नए प्राकृतिक साधन मिल जाते हैं या नए स्रोत मिल जाते हैं, जैसे बाड़मेर में गैस मिल गई, जैसलमेर में गैस मिल गई, तो ऐसी स्थिति में जब नए प्राकृतिक साधनों की खोज हो जाती है तो वहाँ नई फैक्ट्रियों का निर्माण होता है, जैसे रिफाइनरी डाली जा रही है बाड़मेर में। तो इस प्रकार से प्राकृतिक नए प्राकृतिक साधनों की खोज होने से भी निवेश में वृद्धि होती है। तीसरा फिर हम आते हैं सरकारी नीतियाँ, कि सरकार जो है अपनी राजकोषीय नीति या अपनी निवेश की जो नीति है वो किस प्रकार से लागू करती है। सरकार करों में रियायत दे करके अथवा करों में कमी करके निवेश को प्रोत्साहित कर सकती है। जैसे प्रत्यक्ष करों व परोक्ष करों में कमी करने से निवेश पर अनुकूल प्रभाव पड़ता है। प्रत्यक्ष करों में कमी करने से जो कंपनी है या फैक्ट्रियाँ हैं उनके मुनाफे में कमी से यानी मुनाफे बढ़ जाते हैं, जिससे प्रत्यक्ष करों में कमी करने से उनके मुनाफे बढ़ जाते हैं, जिससे कंपनियों के पास निवेश करने के लिए अतिरिक्त कोष उपलब्ध हो जाते हैं या बढ़ जाते हैं। तो परोक्ष करों में कमी से कीमतें भी कम होती है, जिससे मांग बढ़ती है और मांग बढ़ने से निवेश में वृद्धि करने के अवसर उत्पन्न होते हैं। सरकारी व्यय में वृद्धि से भी निवेश पर अनुकूल प्रभाव पड़ता है। अगर सरकार नई सड़क, नए पावर प्लांट आदि स्थापित करती है तो उससे भी निवेश को प्रोत्साहन मिलता है। नेक्स्ट है फिर विदेशी व्यापार। विदेशी व्यापार जब बढ़ता है तो विदेशी पूंजी के आगमन से निवेश के नए अवसर उत्पन्न होते हैं। जैसे भारत जैसे देशों में विदेशी प्रत्यक्ष निवेश एफडीआई व विदेशी संस्थागत निवेश के बढ़ने से निवेश के साधनों में वृद्धि हुई है। एफडीआई का विदेशी प्रत्यक्ष विनियोग का मतलब होता है कि लोग सीधा ही यहाँ आकर के फैक्ट्रियों में निवेश करें, प्रत्यक्ष रूप से निवेश करें। और संस्थागत निवेश का मतलब होता है कि वो एक संस्था के रूप में यहाँ पर पोर्टफोलियो निवेश करें। और इसके कारण विकास कार्यों में इनका जो है एफडीआई और एफ एफ I I का उपयोग जो है विकास कार्यों में किया जाना चाहिए। नेक्स्ट है फिर राजनीतिक वातावरण। अगर आ, किसी प्रकार का राजनीतिक हमारे यहाँ वातावरण स्थिरता नहीं है, अगर राजनीतिक अस्थिरता की स्थिति में है तो ऐसी स्थिति में लोग निवेश करने से डरते हैं, क्योंकि उद्योगपति जो हैं या बड़ी बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ हैं वो सोचती है कि यहाँ अगर अस्थिर राजनीतिक वातावरण है, सरकार कभी भी बदल सकती है, तो ऐसी स्थिति में हम निवेश करें और नई सरकार पता नहीं किस प्रकार की नीतियाँ लागू कर दे। तो जो अस्थिर सरकार होती है या अस्थिर राजनीतिक वातावरण होता है तो ऐसी स्थिति में निवेश कम होता है। उसके बजाय अगर स्थिर सरकार है और पता है कि ये सरकार पाँच साल तक चलेगी तो ऐसी स्थिति में उद्यमकर्ता भी ज़्यादा निवेश करते हैं, क्योंकि उन्हें ये आशा रहती है कि भविष्य में कम से कम पाँच साल तक ये सरकार अपनी नीतियों में परिवर्तन नहीं करेगी और हम जो निवेश करेंगे उसका लाभ हमें प्राप्त होगा। नेक्स्ट है भविष्य में लाभ प्राप्ति की आशा। यानी अगर ऐसा लगता है उद्योगपतियों को कि अगर हम भविष्य में वस्तुओं की मांग में वृद्धि होगी तो ऐसी स्थिति में उद्यमकर्ता उसकी पूर्ति बढ़ाने के लिए निवेश करते हैं। इसके विपरीत स्थिति में निवेश गिर सकता है, क्योंकि मांग में वृद्धि की स्थिति में प्रोजेक्ट में ऊँचे प्रतिफलों की आशा से एमईसी के या एमईसी का मतलब है पूंजी की सीमांत कार्यकुशलता, है ना, पूंजी की सीमांत कार्यकुशलता में बढ़ने की संभावना उत्पन्न हो जाती है। उस समय यदि प्रोजेक्ट की लागत स्थिर रहे तो ये आशा सुदृढ़ हो जाती है, जिसका लाभ उद्यमकर्ता उठाते हैं। तो यानी अगर उद्यमकर्ता को लगता है कि भविष्य में हमें लाभ होगा तो ऐसी स्थिति में वर्तमान में वो निवेश को बढ़ाएँगे। नेक्स्ट है जनसंख्या वृद्धि की दर। जनसंख्या की वृद्धि से उपभोक्ता मांग में वृद्धि होती है, जिससे निवेश को बढ़ावा मिलता है। कुल जनसंख्या में श्रम शक्ति का अनुपात बढ़ने से अधिक निवेश की आवश्यकता भी उत्पन्न होती है।
है ना। जैसे भारत में वर्तमान में हम मानते हैं कि जनसंख्या का लगभग 40 प्रतिशत व्यक्ति श्रम शक्ति के रूप में माना जाता है, इसलिए उनको काम देने के लिए भारी मात्रा में निवेश की आवश्यकता होगी। नेक्स्ट है फिर क्षेत्रीय विस्तार, कि जो क्षेत्रीय क्षेत्र का विस्तार है वो किस प्रकार से होता है। अगर क्षेत्रीय विस्तार होता है, है ना, राज्यों का विस्तार होता है, तो ऐसी स्थिति में भी जो है निवेश प्रोत्साहित होता है, क्योंकि वहाँ पर उनको निवेश के नए अवसर उपलब्ध होते हैं, नई वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है। फिर है कीमत स्तर। कीमत स्तर जिसे हम मुद्रास्फीति के रूप में देखते हैं, तो प्राय यह अनुभव किया जाता है कि सामान्य कीमत स्तर की साधारण किस्म की वृद्धि निवेश की वृद्धि के लिए टॉनिक का काम करती है। अगर कीमतें थोड़ी-थोड़ी मात्रा में बढ़ती रहे तो वह निवेश के लिए टॉनिक का काम करती है, क्योंकि इससे उद्यमकर्ताओं को ये लगता है कि कीमतें धीरे-धीरे बढ़ रही है तो उनके प्रतिफल भी बढ़ते हैं और उन्हें लगता है कि भविष्य में हमारे प्रतिफल अच्छे होंगे। लेकिन साथ में ये एक शर्त भी है कि प्रोजेक्ट की लागत ज़्यादा न बढ़ जाए, इन कीमतों के बढ़ने के कारण उनके प्रोजेक्ट की लागत नहीं बढ़नी चाहिए। इसके अलावा मुद्रास्फीति की दर में तीव्र वृद्धि से मांग में कमी भी आ सकती है, जिससे निवेश हतोत्साहित भी हो सकता है। इसलिए मुद्रास्फीति की मामूली वृद्धि, अर्थशास्त्री मानते हैं लगभग चार से पाँच प्रतिशत तक अगर मुद्रास्फीति की दर होती है तो वो निवेश वर्धक मानी जाती है, यानी निवेश में उससे वृद्धि होती है। नेक्स्ट है फिर अर्थव्यवस्था का ढांचा, कि हमारी जो अर्थव्यवस्था है उसका ढांचा किस प्रकार का है। अगर अर्थव्यवस्था में जो आधारभूत आधारभूत संरचना है उसका विकास तेज गति से हो रहा है, तो ऐसी स्थिति में निवेश भी तेजी से किया जाएगा, क्योंकि वो निवेश करके उस आधारभूत संरचनाओं का लाभ उठाना चाहेंगे और ज़्यादा लाभ प्राप्त करने के लिए ज़्यादा निवेश करेंगे। अगर अर्थव्यवस्था का ढांचा किसी प्रकार से कमजोर है तो ऐसी स्थिति में निवेश भी कम हो पाएगा। नेक्स्ट है फिर निवेश के लिए वित्त की उपलब्धता। अब जो उद्यमकर्ता निवेश करते हैं तो उन्हें निवेश करने के लिए वित्त की उपलब्धता भी होनी चाहिए। तो जो वित्तीय संस्थाएँ हैं देश में वो इतनी सुदृढ़ होनी चाहिए कि लोगों को आसानी से निवेश उपलब्ध हो जाए। जैसे बैंकिंग व्यवस्था है या दूसरी वित्तीय व्यवस्थाएँ हैं, औद्योगिक बैंक है, तो इस प्रकार के बैंकों का निर्माण करना चाहिए और सरकार को इस प्रकार की वित्तीय संस्थाओं को सुदृढ़ करना चाहिए कि जो लोग निवेश करना चाहते हैं, जो लोग नए प्रोजेक्ट लाना चाहे चाहते हैं, नई फैक्ट्रियों का निर्माण करना चाहते हैं, उनको आसानी से धन उपलब्ध हो जाए और कम ब्याज की दर पर उपलब्ध हो। तो निवेश के लिए अगर वित्त आसानी से उपलब्ध हो जाता है तो निवेश की मात्रा में भी वृद्धि होती है, प्रेरित निवेश की मात्रा में।
फिर है श्रम बाजार की स्थिति। अगर श्रम बाजार की स्थिति किस प्रकार की है, मान लीजिए कि जो श्रम बाजार है हमारे यहाँ का, अगर वो प्रशिक्षित नहीं है, अप्रशिक्षित श्रमिक है, तो ऐसी स्थिति में श्रम प्रदान तकनीक का प्रयोग करना पड़ता है और निवेश की मात्रा कम हो जाती है। अगर पूंजी प्रदान तकनीक की अधिकता होती है तो ऐसी स्थिति में अधिक निवेश की आवश्यकता पड़ती है। तो जिस प्रकार का श्रम बाजार होता है उसी प्रकार से वो निवेश को प्रभावित करता है। फिर है कि पूंजी का वर्तमान में स्टॉक कितना है अपने पास। अगर पूंजी का स्टॉक वर्तमान में हमारे पास ज़्यादा है, है ना, पहले से ही, तो और पर्याप्त पूंजीगत स्टॉक अप्रयुक्त या अल्प प्रयुक्त दशा में विद्यमान है, तो नए निवेश की संभावना कम पाई जाती है, क्योंकि पहले से ही हमारे पास पूंजी का स्टॉक है तो नया निवेश कम किया जाएगा। अगर पहले से हमारे पास पूंजीगत स्टॉक का अभाव है तो बाकी सब चीज़ों के समान रहने पर निवेश की संभावना अधिक हो जाती है। कुल मांग में वृद्धि, कुल मांग में कमी या वृद्धि की संभावना। कुल मांग का मतलब है यहाँ कि देश की जो आ, कुल मांग है उसमें किस प्रकार की संभावना है। अगर कुल मांग में भविष्य में वृद्धि होने की संभावना है तो ऐसी स्थिति में वर्तमान में निवेश ज़्यादा होगा, क्योंकि भविष्य की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए वर्तमान में निवेश किया जाएगा जिससे उत्पादन बढ़ाया जा सके। अगर भविष्य में लगता है कि वस्तुओं की मांग कम हो जाएगी तो ऐसी स्थिति में वर्तमान में निवेश हतोत्साहित होगा और निवेश कम हो पाएगा। तो इस प्रकार से आज हमने देखा कि निवेश किसे कहा जाता है, निवेश के कौन-कौन से प्रकार हैं, स्वायत्त निवेश, सकल निवेश, प्रेरित निवेश, है ना, और शुद्ध निवेश, तथा निवेश को प्रभावित करने वाले तत्व कौन-कौन से हैं। इसके संबंध में आ, मैंने आप लोगों को असाइनमेंट भी दिया है, जिसके तहत दो सवाल दिए हैं मैंने। एक तो दिया है कि निवेश को प्रभावित करने वाले तत्व कौन-कौन से हैं, इनका विस्तार से वर्णन कीजिए। और दूसरा, निवेश के प्रकारों को संक्षेप में लिखिए। ये दोनों प्रश्न आपको जो है घर पर करें इस वीडियो को देख करके, और इससे पहले मैंने जो पीडीएफ भेजा है उसको भी पढ़ें तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा।